भारत की राजधानी दिल्ली में जैसे जैसे सर्दी आ रही है वैसे वैसे यहाँ के आसमान पर जहरीली धुंध की परतें जमती हुई नजर आ रही हैं। प्रदूषण का स्तर हर दिन बढ़ता नजर आ रहा है। लोगों को सांस लेने में तकलीफ होने लगी है। कोरोना काल के बीच प्रदूषण का ये स्तर डरा रहा है। लेकिन सवाल यह है कि साल अक्टूबर में ही कैसे दिल्ली में प्रदूषण बढ़ जाता है। तो आइए जानते हैं इसके पीछे की सच्चाई। आपको बता दें कि इस सीजन में जब भी प्रदूषण की बात होती है तो चर्चा का केंद्र पराली बन जाती है। यहां तक कि सरकार का भी यही कहना है कि पड़ोसी राज्यों में पराली जलने के कारण दिल्ली में प्रदूषण बढ़ जाता है। हालांकि हाल में ही केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा कि प्रदूषण में पराली की हिस्सेदारी महज चार फीसदी है। ऐसे में बड़ा सवाल ये है कि फिर कौन से कारण है जो इस सीजन में दिल्ली को प्रदूषण की चपेट में ले लेता है। एक रिपोर्ट के मुताबिक पाया गया कि आमतौर पर अक्टूबर में उत्तर पश्चिम भारत में मानसून की वापसी का वक्त होता है। मानसून के दौरान हवा की दिशा पूर्व में होती है, यानी हवा पुरवैया चलती है। बंगाल की खाड़ी के ऊपर से चलने वाली ये हवाएं देश के इस हिस्से में बारिश और नमी लाती है। नेशनल फिजिकल लेबोरेटरी की एक स्टडी में पाया गया कि सर्दियों में दिल्ली में बहत्तर फीसदी हवाएं उत्तर पश्चिम से आती है, जबकि बाकी 28 फीसदी इंडो गंगा यानी उत्तरी मैदानी इलाकों से आती है। यानी इस सीजन में दिल्ली में ज्यादातर हवा धूल वाले इलाकों से आती है। हवा की दिशा में बदलाव के अलावा तापमान में गिरावट भी प्रदूषण के स्तर को बढ़ाने का काम करती है। हालांकि धूल और वाहनों से होने वाले प्रदूषण भी दिल्ली में सर्दियों के दौरान हवा की क्वालिटी को खराब करता है। ड्राई कोल्ड के दौरान धूल और प्रदूषण पूरे इलाके में फैल जाती है और इस दौरान आमतौर पर बारिश नहीं होता है, जिसकी वजह से धूल का प्रभाव कम नहीं हो पाता है। इसी के साथ दिल्ली में अक्टूबर आते ही जब पड़ोसी राज्य पंजाब और हरियाणा में पराली जलाई जाती है तो दिल्ली में प्रदूषण का ग्राफ बहुत ऊपर चला जाता है। आपको बता दें कि पराली जलाने का काम करीब 45 दिन तक चलता रहता है, लेकिन दिल्ली की हवा जो अक्टूबर में खराब होती है वो फरवरी तक जाकर साफ हो पाती है। हालांकि दिल्ली सरकार इसको रोकने की कोशिश में लगी है और धीरे-धीरे इसे कम भी किया जा रहा है। India Hot Topics की रिपोर्ट।